हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में गणेश चतुर्थी पूजा से रिलेटेड जो भी सवाल मेरे से पूछे गए हैं उन सभी का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहला सवाल ले लेते हैं जिसमें कि पूछा गया है कि दीदी हमारे घर गणेश जी रखे नहीं जाते थे, लेकिन अब मेरा मन है तो क्या मैं इस साल गणेश जी घर में रख सकती हूँ? तो हाँ जी, बिल्कुल आप रख सकते हो, क्योंकि हर घर में गणपति जी की पूजा होती है। गणेश जी सर्वप्रथम पूजनीय देवता हैं और गणेश जी को इन दिनों अपने घर में लाना अपने घर से न जाने कितनी दुख तकलीफ़ों का नाश करने के बराबर होता है। और ये एक उत्सव की तरह होता है जो कि जितने भी भक्तगण हैं वो बड़े ही धूमधाम से गणेश चतुर्थी मनाते हैं और बाद में उनका विसर्जन किया जाता है। तो अब ले लेते हैं अपना दूसरा सवाल जिसमें कि पूछा गया है कि दीदी पीरियड्स में हम गणेश जी की पूजा सेवा कैसे करें? तो देखिए, अगर आपके घर में गणपति जी विराजमान हो चुके हैं और उसके बाद आपको ये दिक्कत हुई है तो ऐसे में आप किसी और से गणेश जी की सुबह शाम आरती करवाएँ और उन्हें भोग लगवाएँ, लेकिन आपको नहीं करना है। लेकिन अगर आपके घर में कोई नहीं है और आपको पता है कि ये दिक्कत होने वाली है तो आप गणेश जी को विराजमान ना करें, आप उनकी मानसिक सेवा पूजा करें और ज़्यादा से ज़्यादा उनके मंत्रों का आप जाप करें, इससे भी प्रभु प्रसन्न होते हैं। तो इन दिनों जो कोई भी गणेश जी की स्थापना करते हैं उन्हें प्रॉपर उनकी आरती, भोग, पूजा सब करना चाहिए। अगर हम ऐसा नहीं कर पाते तो ये अच्छा नहीं माना जाता है। तो या तो आप उनकी पूजा सेवा किसी और से कराएँ और अगर कोई नहीं है तो फिर ऐसे में आपको गणपति जी को विराजमान नहीं करना चाहिए। अच्छा, अब ले लेते हैं अपना अगला सवाल जिसमें कि पूछा गया है कि दीदी हम गणेश जी लाना तो चाहते हैं लेकिन हमारे यहाँ इको फ्रेंडली गणपति मिल नहीं रहे हैं और हमारे मन में बहुत श्रद्धा है, हम उनकी सेवा करना चाहते हैं, तो कैसे करें? तो अगर आप किसी भी कारण से मिट्टी के गणेश जी नहीं ला पा रहे हैं तो आप एक सुपारी पे कलावा लपेट के चावलों के ऊपर उन्हें विराजमान करें। आप घर के मंदिर में उन्हें रख सकते हैं और या फिर आप गमले में से मिट्टी ले लें और एक पिंडी जैसे आकार के गणपति जी बना के आप और उनका भी पूजन कर सकते हैं। और जितने भी दिन आप उन्हें रखना चाहते हैं उतने दिन उनकी सेवा पूजा करें, बाद में उनका आप विसर्जन कर दें, क्योंकि पहले से घर में रखे गणेश जी का विसर्जन नहीं होता है।
अच्छा, अगला सवाल पूछा गया है कि क्या दीदी गणेश जी को खाने का भोग लगाना ज़रूरी है? तो देखिए, बिल्कुल आप ज़रूर लगाएं खाने का भोग उन्हें। आप उन्हें एक दिन रख रहे हैं, तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन या दस दिन, आप उन्हें खाने का भोग ज़रूर लगाएं। लेकिन अगर कोई भी दिक्कत है जिसकी वजह से आप ऐसा नहीं कर सकते तो फिर आप ड्राई फ्रूट्स, दूध, मेवा, मिठाई, फल फ्रूट, मोदक, लड्डू, रामदाना लेके रख सकते हैं, गुड़ और चना आप लेके रख सकते हैं, ठीक है, मिश्री का भोग, बताशे का भोग, जो भी आपसे आसानी से हो सके आप उन चीज़ों का भोग लगाएं। अच्छा, अब ले लेते हैं अपना अगला सवाल जिसमें पूछा गया है कि जब तक गणेश जी हमारे घर में रहेंगे तब तक उनकी पूजा सेवा का क्या नियम होगा। तो देखिए, वैसे तो मैं इन सारे टॉपिक्स पे वीडियो डाल चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको शॉर्ट में बता दे रही हूँ। तो देखिए, मूर्ति को और कलश को अपनी जगह से हिलाना नहीं है बिल्कुल भी। और जितने भी आप फूल पत्ती, दुर्वा ये सब चढ़ाएंगे, सूखने के बाद ये तुरंत हटा लेना है आपको। अगले दिन जल छिड़क करके और आप नया दीपक जलाएं, धूप जलाएं, भोग अर्पित करें भगवान को। इसी तरह से सरल नियम आपको रखना है। और अब ले लेते हैं अपना आखिरी सवाल जिसमें कि पूछा गया है कि दीदी विसर्जन की सरल विधि बताएं। तो देखिए, आखिरी दिन जितने दिन का आपने संकल्प लिया है उतने दिन आप उनकी सेवा पूजा करें और आखिरी दिन आप उन्हें अपने घर में ही विसर्जन करें। और अगर आपने एक दिन के गणेश जी रखे हैं तो विसर्जन अगले दिन ही होगा, यानी कि डेढ़ दिन पे होगा, ठीक है। तीन दिन के अगर आपने रखे हैं तो पूरे तीन दिन आप उनकी सेवा करेंगे। उसके नेक्स्ट डे आप सुबह में फिर उनकी पूजा सेवा करें, उसके बाद उनका विसर्जन होगा। और विसर्जन आप अपने घर में ही करें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। विसर्जन की वीडियो मैंने डाली हुई है चैनल पे, आप अच्छे से देख सकते हैं। तो बस तीन बार इस तरह से डुबकी लगाते हुए तीसरी बार में हम गणपति जी को पानी में छोड़ देंगे। और जितना भी पूजा की फूल पत्ती हैं चढ़ाई हुई वो आप इधर उधर ना डालें, उन्हें मिट्टी में दबा दें, थोड़े दिन में वो खाद बन जाएंगी। और भूल कर भी गणपति जी को पीपल के नीचे या नदी के किनारे छोड़कर ना आएँ, इससे उनका बहुत ही ज़्यादा अनादर होता है। और पीओपी की मूर्तियां घर में ना रखें, क्योंकि विसर्जन के बाद वो नदियों में काफ़ी दिनों तक पड़ी रहती हैं, जिससे नदियां दूषित होती हैं। तो इको फ्रेंडली गणपति, मिट्टी के गणेश जी बनाकर ही उनकी पूजा करें। और विसर्जन के बाद देखिए मिट्टी अच्छे से घुल जाएगी। अब ये पानी हम अपने घर के गमलों में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।